फ्रेंड्स, बहुत स्वागत है इस वीडियो में और माइक्रोसॉफ्ट powerpoint का ये वीडियो टू है, यानी भाग दो है। और आज हम लोग इसमें animation लगाना सीखेंगे कि कैसे किसी टेक्स्ट में animation लगाते हैं, किसी पिक्चर में कैसे animation लगाते हैं, किसी आ, कोई के कोई भी शेप है तो उसमें animation कैसे लगाते हैं, वर्ड आर्ट में से animation कैसे लगाते हैं। तो चलिए हम लोग सीखते हैं। तो मैं इस प्रोग्राम में अभी आपको बता रहा था। <clears throat> ओके, चलिए देखिए, ये प्रोग्राम मैंने आपको इसमें कुछ बेसिक चीज़ें बताया वीडियो पार्ट वन में। ओके, तो ये वीडियो पार्ट टू है। यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि कैसे animation लगाना है। जैसे यहाँ पे यहाँ टेक्स्ट देख सकते हैं स्लाइड वन में, यहाँ देखिए टेक्स्ट लिखा हुआ है। यहाँ स्लाइड टू में भी कुछ टेक्स्ट लिखा हुआ है, स्लाइड थ्री में भी कुछ टेक्स्ट लिखा हुआ है। ओके, तो मैं आपको animation इसमें लगा के दिखाता हूँ। animation मतलब इसमें मोशन होना चाहिए, इस ये मूव करना चाहिए। ओके, कंप्यूटर जो लिखा हुआ है, एन इलेक्ट्रॉनिक मशीन जो लिखा हुआ है, ये मूव होना चाहिए, इसमें मोशन आना चाहिए, इसमें गति होना चाहिए। इसी को हम लोग animation कहते हैं कि ये एनिमेट कैसे होगा। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे कि सबसे पहले आप इसको सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि अभी कंप्यूटर जो लिखा हुआ है इसको मैं सेलेक्ट कर लिया और आपको जाना है यहाँ पे animation टैब में, आप देख सकते हैं animation टैब में आपको जाना है। और उसके अलावा यहाँ पे आप देखेंगे कि कस्टम animation जो है वो आप यहाँ दिख रहा है, आपको क्लिक करना है। तो कस्टम animation में जाइएगा तो यहाँ देखिए राइट साइड में आपको इस तरह का एक टैब दिखाई दिया। अब आप जाएंगे यहाँ पे ऐड इफेक्ट में, देख सकते हैं ऐड इफेक्ट में जैसे जाइएगा तो ऐड इफेक्ट के अंदर यहाँ चार ऑप्शन आपको दिख रहा है, इंट्रेंस, एम्फेसिस, एग्जिट और मोशन पाथ। तो सबसे पहले हम लोग एग्जिट एक, सॉरी क्या है, एंट्रेंस की बात करें तो एंट्रेंस के अंदर आपको इतने सारे ऑप्शन मिलेंगे, blinds, box, okay, checker box, diamond, fly in, इस तरह से आपको ऑप्शंस मिलेंगे। ये सभी animation है। अब आप इन पर क्लिक करेंगे तो ये हमारा जो कंप्यूटर लिखा हुआ है एनिमेट होगा। तो चलिए मैं यहाँ पे आ, सबसे पहले फ्लाई फ्लाइन जो है यहाँ पे क्लिक करके दिखाता हूँ। जैसे ही फ्लाइन करेंगे तो देखिए इस तरह से animation हुआ। उसके अलावा अभी आप देखिए यहाँ पे फ्लाइन जो अब अप्लाई हो गया इस पर। तो यहाँ आप क्या सेटिंग कर सकते हैं, जैसे कि वेरी फास्ट हुआ तो आप इसको यहाँ से ये देखिए ऑप्शन है यहाँ पे very slow, slow, medium, fast, very fast, ये ऑप्शन आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे अभी क्या था, वेरी फास्ट किया हुआ है, मैं चाहता हूँ ये थोड़ा सा क्या हो जाए, वेरी स्लो हो जाए। तो यहाँ से देखिए वेरी स्लो करेंगे तो आप animation देखिए ये वेरी स्लो में एनिमेट हो रहा है।
ओके, उसी तरह से आप चाहते हैं कि ये थोड़ा बहुत स्लो हो गया तो थोड़ा मीडियम में रहे भाई, तो यहाँ पे क्लिक करें, देखिए मीडियम में ये एनिमेट हो रहा है। ओके, मैं चाहता हूँ ये animation अच्छा नहीं है, मुझे अच्छा नहीं लगा, तो उस केस में आप क्या करेंगे, इस animation को हटा सकते हैं। उसके लिए क्या करना है कि राइट क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे एक ऑप्शन का मिलता है आपको, देखिए रिमूव, तो यहाँ पे रिमूव पे क्लिक करना है, animation समाप्त हो जाएगा, डिलीट हो जाएगा। चलिए मैं दूसरा animation लगाता हूँ। फिर से ऐड इफेक्ट में जाना है और यहाँ पे एंट्रेंस के अंदर अब आप करेंगे यहाँ पे बॉक्स, तो जैसे ही बॉक्स को क्लिक करेंगे ये देखिए बॉक्स वाला animation दिखाई दिया। यहाँ क्या हुआ, बहुत क्लियर नहीं हुआ क्योंकि ये बहुत फास्ट था। अभी मैं इसको कर देता हूँ वेरी स्लो, ये देखिए वेरी स्लो, तो आप देख सकते हैं इस तरह से बॉक्स बन रहा है। ओके फ्रेंड्स, तो ये मान लीजिए ये भी मुझे नहीं चाहिए, इस तरह का भी इफेक्ट नहीं चाहिए, तो मैं यहाँ राइट क्लिक करके इसको इस तरह से डिलीट कर सकता हूँ। animation क्या हो गया, वो डिलीट हो गया। अच्छा, उसके अलावा फ्रेंड्स आप ऐड इफेक्ट में जाएंगे, एंट्रेंस में जाएंगे और यहाँ पे ऐसा नहीं कि केवल फाइव आपको इफेक्ट दिखाई देगा, आप यहाँ मोर इफेक्ट में भी जाइएगा, यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो आप देख सकते हैं मोर इफेक्ट्स जो है वो आपको दिखाई दे रहा है। ये सभी एंट्रेंस की पार्ट हैं, जो पार्ट वन में जो इफेक्ट था। ओके, ये देखिए इतने सारे इफेक्ट हैं, आप किसी इफेक्ट को भी क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए किसी भी इफेक्ट को क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ इफेक्ट, इसके अंदर जो भी इफेक्ट होगा वो आपको यहाँ पे एनिमेट होके दिखाई देगा। ये देखिए मैं इसको क्लिक करता हूँ, ये देखिए इस तरह से काफ़ी मज़ेदार इफ़ेक्ट्स हैं, आप इसको यूज़ करके देखिए। देखिए इस तरह से ये इफ़ेक्ट एनिमेट होगा, ये देखिए, ये देखिए। तो यहाँ पे इफ़ेक्ट होने का मतलब है, यहाँ नीचे देख सकते हैं, यहाँ लिखा हुआ है प्रीव्यू इफ़ेक्ट। इस पे अगर ये चेक बॉक्स में, ये जो चेक बॉक्स है इस पे अगर आप क्लिक रखेंगे तो देखिए अभी मैं किसी पे भी, अभी ये देखिए क्या था बॉक्स में, मैं अब इसको अनटिक कर दिया। ओके, अब आप किसी पर भी क्लिक करेंगे तो यहाँ इफ़ेक्ट आपको प्रीव्यू नहीं दिखेगा, लेकिन जैसे इस बॉक्स पे आप टिक रखेंगे ना तो आपको प्रीव्यू यहाँ पे दिखाई देगा फ्रेंड्स। देखिए इस तरह से ऐसा हम लोग यूज कर सकते हैं। ओके, तो अगर आप यहाँ से ओके करिएगा तो ये इफ़ेक्ट देखिए अप्लाई हो गया। ये बिल्कुल फास्ट है, आप यहाँ से स्लो, मीडियम या वेरी फास्ट या वेरी स्लो कर सकते हैं। मैं यहाँ पे स्लो करता हूँ, अब आपको दिखाता हूँ ये किस तरह से एनिमेट हो रहा है। तो समझ में आया कैसे हम लोग यहाँ पे टेक्स्ट में animation यूज़ करेंगे। उसके अलावा <clears throat> मैं आपको यहाँ पे नीचे में दिखा देता हूँ एन एल क्या है, एन इलेक्ट्रॉनिक मशीन, तो इसको भी आप यहाँ पे इफेक्ट दे सकते हैं। मैं अब इसको एम्फेसिस के अंदर आता हूँ और एम्फेसिस के अंदर भी बहुत सारे ऑप्शन हैं, आप इसको यूज़ करेंगे। जैसे मैं यहाँ क्लिक करता हूँ स्पिन, तो जैसे ही स्पिन पे आप क्लिक करेंगे ये देखिए एनिमेट होगा।
उसके अलावा आप चाहे तो ये जो टेक्स्ट है इसमें एक से अधिक animation को यूज़ कर सकते हैं। देखिए अभी मैंने एक ही animation यूज़ किया हुआ है। आप एंट्रेंस में जाके कुछ और ले सकते हैं, जैसे फ्लाई इन करेंगे, ये देखिए फ्लाई इन वाला, यानी दो दो इफेक्ट इस पर अप्लाई हो गया है। ओके, यहाँ देख सकते हैं कैसे पहचानेंगे कि किसी में एक इफ़ेक्ट है, किसी में दो इफ़ेक्ट अप्लाई है, किसी में तीन इफ़ेक्ट अप्लाई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, जैसे आप इसको क्लिक करेंगे तो यहाँ आप देख सकते हैं इसमें वन लिखा हुआ है, यानी एक ही इफ़ेक्ट अप्लाई किया हुआ है। यहाँ पे देखिए आप टू वन थ्री और फोर लिखा हुआ, मतलब इसमें दो दो इफ़ेक्ट अप्लाई किया हुआ है। ओके, किसी को हटाना है तो आप यहाँ से राइट क्लिक करके बताए ही शुरू में, तो यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। यहाँ पे राइट क्लिक करना है, यहाँ से राइट क्लिक करके डिलीट कर सकते हैं। तो ये चीज़ें हैं जो हम लोग animation कर दे सकते हैं। ओके, अब मैं स्लाइड थ्री टू में आता हूँ और यहाँ पे देखिए my computer G लिखा हुआ है। तो यहाँ पे आप इसको क्या करेंगे, ऐड इफेक्ट में जाके और यहाँ से भी आप इसको क्या कर सकते हैं, animation दे सकते हैं। एम्फेसिस के अंदर भी चले जाइएगा, मोर ऑप्शन आपको दिखाई देगा मोर इफेक्ट का। तो यहाँ से देखिए काफ़ी सारे हैं, इनको भी आप अपने अनुसार यूज कर सकते हैं। देखिए ये क्या हो रहा है, ये देखिए इस तरह से जो चीज़ें हैं उसको आप यूज कर सकते हैं। ये देखिए, ये चीज़ें देखिए। ओके, तो ये अलग-अलग एनिमेशंस हैं, इसको आप यूज़ करेंगे। ओके, मैंने ओके कर दिया यहाँ पे। उसके बाद उसी तरह से थर्ड वाले में भी आप यूज़ कर सकेंगे। चलिए मैं आपको बताता हूँ, <clears throat> sorry, मैं आपको बताता हूँ कि अगर हमारे पास कोई, हमारे पास कोई मान लीजिए कि पिक्चर है या कोई शेप है, मैं चाहता हूँ, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने एक इस तरह का स्माइली शेप बनाया है और मैं चाहता हूँ इस शेप पर कोई इफ़ेक्ट आ जाए, तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, सेम चीज़ है कि शेप को सेलेक्ट रखना है और किसी भी आप यहाँ पे जाएंगे, कोई भी सा भी इफ़ेक्ट वाले ऑप्शन में चले जाएंगे और यहाँ से आप देखिए जो भी इफ़ेक्ट आप सेलेक्ट कीजिएगा यहाँ पे उड़ता हुआ नज़र आएगा। देखिए, ये देखिए, ये देखिए, इस तरह से हम लोग इसको दिखा सकते हैं। जो भी आप animation लेंगे वो यहाँ पे एक्टिविटी करेगा। ओके करिएगा, अब आप इसको देख सकते हैं फ्रेंड्स। तो <clears throat> इस तरह से हम लोग animation लगाते हैं शेप के ऊपर। चलिए मैं आपको कोई फ़ोटो ला के दिखाता हूँ। जैसे कि यहाँ पे मैं अभी पिक्चर में गया और ये फ़ोटो को मैं यहाँ पे सेलेक्ट किया और इस फ़ोटो को बड़ा छोटा करना है, कर सकते हैं। अब यहाँ पे animation लगाने के लिए क्या करना है कि फ़ोटो को सेलेक्ट करना है और उसके अलावा आप ऐड इफेक्ट में जाएंगे और जो, जो भी यहाँ आपको चाहिए उसको आप यूज़ करेंगे। जैसे कि मैं चाहता हूँ कि इस तरह का इफ़ेक्ट इस पर नज़र आए, देखिए, है ना, जो अच्छा लग रहा है वो इफ़ेक्ट आप यहाँ से ले लेंगे और इस तरह से देखिए यूज हुआ। ओके करिएगा, मुझे ये इफ़ेक्ट चाहिए तो आप यहाँ से यूज़ कर सकेंगे। फ़ोटो में आप इफ़ेक्ट सीखा कैसे लगाते हैं, आपने शेप में सीखा कैसे इफ़ेक्ट लगाते हैं, ओके, टेक्स्ट में कैसे लगाते हैं।
तो ये animation की बात हुई। अब मैं इसको प्ले करके दिखाता हूँ कि कैसे प्ले होता है। देखिए यहाँ पे आप देखिए प्ले ऑप्शन नीचे दिख रहा है, यहाँ पे, यहाँ पे प्ले ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक करेंगे तो आपको दिखाई देगा कि जो जो भी इसमें animation लगाया गया है वो इस तरह से एनिमेट हो रहा है। ये देखिए, ओके, तो उम्मीद है समझ में आया होगा। चलिए मैं आपको बताता हूँ कि बैकग्राउंड में हम लोग animation कैसे लगाते हैं। यानी अभी जो हमने सीखा वो है कि शेप में या फिर कोई टेक्स्ट में या कोई पिक्चर में कैसे animation लगाते हैं। लेकिन अभी मैं आपको यहाँ देखिए स्लाइड शो करके दिखाता हूँ। तो ये पेज जो खुला है वो बिल्कुल नॉर्मल खुला है। ओके, अभी मैं यहाँ एंटर करूँगा तो तब आपको animation दिखाई देगा। ये देखिए यहाँ पे मैं एंटर कर रहा हूँ, ओके, एंटर कर रहा हूँ तो आपको animation दिखाई दे रहा है। लेकिन मैं चाहता हूँ कि पेज जब खुले यानी स्लाइड जो खुले तो स्लाइड का भी animation हो, स्लाइड भी खुलने का स्टाइल, मतलब स्टाइल में स्लाइड खुले। ओके, स्लाइड भी कुछ स्टाइल में ही खुले, तो उसके लिए भी मैं animation कर सकता हूँ। क्या करना है, जैसे कि स्लाइड वन अभी मैं सेलेक्ट किया हूँ और यहाँ पे animation में ही जाना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं ट्रांजिशन टू दी स्लाइड्स, यानी यहाँ ये जो ऑप्शन आप देख रहे हैं ना, ये पेज खुलने का यानी स्लाइड खुलने का स्टाइल है। यहाँ पे अभी और अभी ऑप्शन नीचे देखिए, इतना सारा ऑप्शन है जहाँ हम क्या कर सकते हैं, पेज यानी स्लाइड को ओपन करने का animation डाल सकते हैं। जैसे मैं चाहता हूँ इस तरह का animation खुले या फिर पेज ऐसा खुले। चलिए मैं इसको क्लिक कर दिया और मैं इसको स्लाइड शो करके दिखाता हूँ। ये देखिए, ये देखिए पेज कैसा खुला। ओके, तो इस तरीके से हम लोग जो है वो animation डाल सकते हैं स्लाइड के ऊपर। चलिए मैं चाहता हूँ कि स्लाइड टू भी हमारा, देखिए दूसरा मैं यहाँ पे इफ़ेक्ट ले रहा हूँ कि कैसे इसको यूज करना है। देखिए इस तरह से दूसरा स्लाइड को आप यूज करेंगे। ओके, अभी क्या हुआ देखिए, ये देखिए किस तरह से खुला। ओके, तो यहाँ पे हम लोग जो है वो इसको यूज करेंगे। अभी देखिए ये बहुत फास्टली खुला है। ये स्लाइड जो खुला, स्लाइड कैसे ओपन हुआ या किस स्टाइल में ओपन हुआ, ये काफ़ी स्पीड हुआ। तो इसको स्लो करने के लिए आप यहाँ से देखिए अप्लाई करेंगे, ट्रांजिशन स्पीड का एक ऑप्शन है, यहाँ क्या हुआ फास्ट, तो आप इसको यहाँ पे स्लो कर सकते हैं, आप यहाँ पे बिल्कुल मीडियम कर सकते हैं, आप यहाँ पे फास्ट कर सकते हैं। ओके, तो मैं स्लो कर देता हूँ, तब आपको और अच्छा समझ में आएगा। चलिए स्लो स्लाइड शो फिर से करते हैं। यहाँ पे देखिए इस तरीके से आपका पन्ना जो है वो स्लाइड जो है वो ओपन होगा।
ओके, तो उम्मीद है कि ये स्लाइड कैसे, स्लाइड में कैसे हम लोग एनिमेट करते हैं या कोई पिक्चर में कैसे एनिमेट करते हैं, टेक्स्ट में एनिमेट कैसे करते हैं, शेप में एनिमेट कैसे करते हैं। तो animation से संबंधित चीज़ें ये थी। आ, मैंने आपको इसमें बताया कि कैसे इसको हम लोग यूज करते हैं। ओके, तो आज का वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स, और कल हम लोग नेक्स्ट जो वीडियो बनाएंगे उसमें हम लोग देखेंगे कि और भी क्या चीज़ें इसमें यूज़ किए जा सकते हैं। ओके, मैं आपको कुछ animation बताऊंगा, कुछ मूवमेंट बताऊंगा, कुछ और चीज़ें हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं। यहाँ पे जो है वो एग्ज़िट है, मोशन पाथ है, तो मोशन पाथ के बारे में कल बताऊंगा। और थोड़ी और चीज़ें हैं यहाँ देख सकते हैं, जैसे कि एग्ज़िट वाला एक ऑप्शन यहाँ दिया गया है। एग्ज़िट में यहाँ पे मतलब एग्ज़िट से संबंधित animation होंगे। जैसे मैं चाहता हूँ कि कोई चीज़ समाप्त हो रहा है तो उसको दिखाना है, तो यहाँ पे मोर इफेक्ट में भी जाइएगा और यहाँ बहुत सारा चीज़ है, जैसे कि आप ये देखिए ऑप्शन है, ख़त्म हो गया। ओके, यहाँ पे ख़त्म होने वाला इफेक्ट दिख रहा है, किसके अंदर, एग्ज़िट के अंदर। ये देखिए इस तरह से समाप्त हो रहा है, ठीक है ना। ओके करेंगे, ओके, और यहाँ पे स्लाइड शो करेंगे तो आप देख सकते हैं इस तरह से इफेक्ट होगा। ये पहला इफेक्ट है, दूसरा इफेक्ट है, तीसरा इफेक्ट है, चौथा इफेक्ट है, पांचवा इफेक्ट है और छठा इफेक्ट ये ख़त्म हो गया। ठीक है, तो एग्ज़िट वाला में भी हम लोग यहाँ से एग्ज़िट वाला इफेक्ट को हम लोग दिखा सकते हैं। ओके, तो आज की वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स। हम लोग लास्ट वाले वीडियो में मोशन पाथ के ऊपर वर्क करेंगे कि कैसे किसी चीज़ में मोशन पाथ हम लोग लगाते हैं। ओके, तो वीडियो कैसा लगा फ्रेंड्स, कुछ सीखने को मिला या नहीं ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक thank you friends.